नमस्कार, the state sentinel में आपका स्वागत है और मैं हूं राहुल सिंह। लगातार टारगेटिंग किलिंग जो कश्मीर में हो रही है उसको लेकर कश्मीरी पंडित हो या डोगरा जो वहां पर जॉब कर रहा है उनकी तरफ से प्रोटेस्ट भी किया जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि उनकी ट्रांसफ़र जो है वो जम्मू डिवीज़न में की जाए। जम्मू डिस्ट्रिक्ट में कहीं से भी वो आते हों, कहाँ कहीं के भी रहने वाले हों, यहाँ पर उनकी ट्रांसफ़र कर दिया है, क्योंकि कश्मीर के हालात जो हैं वो जो नब्बे में थे वही अब देखने को लगातार मिल रहे हैं। यानी कि ढूंढ ढूंढ कर देखा जाए अपने काम पर जब वो होते हैं वहाँ जाकर जो है आतंकवादी उन्हें गोली का निशाना जो है बना रहे हैं। लगातार देखा जाए तो पिछले एक महीने से टारगेटेड किलिंग की जा रही है। पहले राहुल भट्ट, फिर अमरीन भट्ट, फिर रजनी बाला, उसके बाद अगर बात की जाए तो बैंक मैनेजर जो है जो राजस्थान के रहने वाले थे उनकी टारगेटेड किलिंग की। उसके बाद दो मजदूर जो थे उनकी वहाँ पर हत्या कर दी गई। उसके बाद कल का जो वाक़या सामने आया था उसमें भी इसी तरह का जो वाक़या है वो देखने को मिला। लगातार जो है आतंकवादी वहाँ पर जो उनके मंसूबे हैं कि वहाँ पर जो भी बाहर से काम करने के लिए आया है, चाहे वो माइग्रेंट वहाँ पर कश्मीरी हो जो पीएम पैकेज के तहत वहाँ पर काम कर रहे हैं, या फिर यहाँ के जो लोग जहाँ वहाँ पर जॉब कर रहे हैं, या बाहर के जो अप्रवासी मजदूर है वहाँ पर काम कर रहे हैं, उनको अपनी गोली का निशाना बना रहे हैं। और आज भी आपने वो प्रोटेस्ट देखा कि लोगों द्वारा यही कहा जा रहा था कि हमें वहाँ से जम्मू जो है ट्रांसफ़र कर दिया जाए, क्योंकि वहाँ के हालात वैसे नहीं है कि हमारी सुरक्षा जो है वो हो सके। हालांकि कल मीटिंग जो है हाई लेवल की मीटिंग भी हुई, जिसमें होम मिनिस्टर थे, एलजी जम्मू कश्मीर के थे और भी हाई लेवल के जितने भी बात की जाए इंटेलिजेंस के लोग वो थे। सिक्योरिटी को देखते हुए सारे वहाँ पर मीटिंग जो थी वो की जा रही थी। अजीत डोभाल जो नेशनल सिक्योरिटी के इंचार्ज हैं वो वहाँ पर खुद मौजूद थे और हालातों का जायज़ा वहाँ पर लिया गया। हाई लेवल मीटिंग रही और मीटिंग में डिसाइड हो रहा था, यही सोचा जा रहा था कि शायद अब हो सकता है कि जो वहाँ पर जॉब कर रहे हैं, जो वो मांग कर रहे हैं, उनकी ट्रांसफ़र जम्मू में की जाए, वैसा फैसला लिया जाए। लेकिन ये भी अटकलें थी कि उनकी सिक्योरिटी का भी इंतजाम किया जाए, हाई लेवल की सिक्योरिटी जो है और वहाँ पर की जाए और उनको safer zone में भेजा जाए, और वही हुआ। हालांकि ट्रांसफ़र की बात की जाए तो वैसा कोई भी देखने को नहीं मिला, ऐसा कोई भी वहाँ से आश्वासन या कोई ऐसा ऑर्डर नहीं आया है कि जितने भी वहाँ पर जॉब कर रहे हैं उनको जम्मू में शिफ्ट कर दिया जाए, जम्मू में उनका तबादला कर दिया जाए। जो बात सामने आई उसमें यह कहा गया है कि उनको लेकर उन्हें safer zone में, जो कश्मीर के सेफ जोन है, डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर की बात की जाए वहाँ पर जो सेफ जोन है, वहाँ पर जो डिपार्टमेंट है वहाँ पर उन्हें भेज दिया जाए, ना कि जो rural एरिया है या डाउनटाउन का एरिया है जहाँ पर ज़्यादा डेंजरस जो सिचुएशन है इन लोगों के लिए बन सकती है, वहाँ पर कर्मचारियों के लिए बन सकती है, वहाँ पर उनको ना रखा जाए। इसलिए जो डिसीज़न लिया गया उसमें यही था कि लोकेशंस फाइंड आउट की जाए जहाँ जहाँ पर ज़्यादा सेफ़ है, जो एम्प्लॉयज़ रह सकते हैं, सिक्योरिटी वहाँ पर और हाई लेवल की कर दी जाए ताकि जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्हें यहाँ ना लाना पड़े, वहीं पर वो अपना काम जो है वो करते रहे। इसी इसी को देखते हुए पहला जो safer zone में इन लोगों को भेजा गया है वो 177 यानी कि 177 ऐसे टीचर्स हैं जिन्हें कश्मीर के जो सेंट्रल श्रीनगर की बात की जाए वहाँ पर सेफ जोन में भेजा गया है। यही बताया जाए कि सात से आठ ऐसे जोन हैं जिन्हें अभी सेफ जोन जो है वो डिक्लेयर किया गया है और वहीं अभी फ़िलहाल 177 जो टीचर्स हैं उन्हें वहाँ पर भेजा गया है, यानी कि उनकी ट्रांसफ़र जो है वहीं पर हुई है, ना कि जम्मू में हुई है। इंस्टेड ऑफ जम्मू में उनकी ट्रांसफ़र होने चाहिए थी जो लोग ये डिमांड कर रहे थे, लेकिन वैसा नहीं हुआ। उनको कश्मीर में ही रहना है, वहीं पर जॉब करनी है, लेकिन सिक्योरिटी हाई लेवल की की जाएगी और उनकी जो तैनाती है, जो सेफ जोन डिक्लेयर किए गए हैं, वहीं पर होगी। तो ये बड़ा फैसला फ़िलहाल जो कल भी आया था और आज जो फैसला आया वो ये है कि अभी एक सौ सत्तर टीचर्स को ट्रांसफ़र किया गया है और लगातार अब देखा जाएगी कि और कौन कौन से जो अलग अलग या चाहे वो टीचर्स ही हो या फिर अलग डिपार्टमेंट के जो लोग हैं वहाँ पर काम कर रहे हैं, उनको कहाँ पर भेजा जाता है। लेकिन लगातार वहाँ पर जो जॉब कर रहे हैं, चाहे वो कश्मीरी हिंदू पंडित फैमिली से हो या फिर वो डोगरा यहाँ के जम्मू के रहने वाले हो या फिर जो मजदूर है, वो तो यही कह रहे हैं कि हमारे यहाँ काम ही नहीं है, यहाँ हम रह ही नहीं सकते क्योंकि लगातार हम लोगों को भी निशाना बनाया जा रहा है। और आप वो वीडियो भी देख रहे हैं जिसमें जो भी प्रवासी मजदूर है वो बाहर निकलना चाहते हैं, वहाँ पर वहाँ से जाना चाहते हैं। ऐसी वीडियोस भी सामने आई जहाँ पर वो अपनी बात रख रहे हैं। लेकिन जो जॉब कर रहे हैं, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, उनका साफ तौर पर यही है कि वो कह रहे हैं कि हम जॉब भी नहीं छोड़ना चाहते क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि उन्हें गवर्नमेंट जॉब मिल जाए तो उन्हें छोड़नी पड़ जाए, लेकिन वो चाहते हैं कि उनके उन्हें यहाँ पर भेज दिया जाए, यहाँ पर अपनी सर्विसेज दे। क्योंकि जम्मू डिवीज़न की बात की जाए तो यहाँ पर घबराने की बात नहीं है। सबसे अगर सेफ जगह देखी जाए तो जम्मू से अच्छी कोई जगह नहीं है, इसलिए हर कोई चाहता है कि यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दीजिए। हालांकि उनकी जो बात है वो सुनी भी गई, लेकिन एट द एंड यही डिसीजन लिया गया क्योंकि वो पीएम पैकेज के तहत लगे हैं, माइग्रेंट कोटे के तहत लगे हैं, उनकी जॉब जो है वो कश्मीर में ही है, इसलिए उन्हें कश्मीर में ही रखा जाए, लेकिन उनके लिए सेफ जोन तैयार किया जाए जहाँ पर सिक्योरिटी ज़्यादा हाई लेवल की हो, उन्हीं क्वार्टर्स में उन्हें रखा जाए, यहाँ सिक्योरिटी हाई लेवल पर हो। लेकिन उन लोगों का ये भी कहना है जो लोग वहाँ पर जॉब कर रहे हैं, आज भी उनका तवी पुल पर प्रोटेस्ट हुआ जहाँ उन्होंने तवी पुल को बंद भी किया, अपनी तरफ से बात भी रखी। उससे पहले भी भी अलग अलग जगह पर वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, चाहे वो कश्मीर में ही हो, वहाँ पर भी वो रोड को ब्लॉक करके वो प्रोटेस्ट लगातार कर रहे हैं। क्योंकि जैसे जैसे टारगेटेड किलिंग लगातार की जा रही है आतंकवादियों द्वारा, रोज़ जो है जो मासूम लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं उन्हें अपनी गोली का निशाना बनाया जा रहा है। उन्हीं को देखते हुए वो यही कह रहे हैं कि इस तरह की अगर ये चीज़ें चलती रहे कि अगला नंबर किसका, हम कहीं ना उनका अगला नंबर ना बन जाए, क्योंकि लगातार वो अपने मंसूबे जो कह रहे हैं, जो वायरल वीडियोज़ कर रहे हैं, या उनकी तरफ से जो टैक्स वायरल हो रहा है, वो अपनी तरफ से टैक्स भेज रहे हैं, जो भी जो आतंकवादी गिरोह है, चाहे वो कोई भी संगठन हो, उनकी तरफ से यही मैसेज है कि यहाँ पर हम रहने नहीं देंगे, आपसे आपके लिए अच्छा यही है यहाँ से निकल जाइए। हालांकि अभी सिक्योर जोन या फिर सेफ जोन की बात की जाए वो डिक्लेयर हुए हैं 177 वहाँ पर अभी फ़िलहाल ट्रांसफ़र किए गए हैं। अब और कितने लोग ट्रांसफ़र किए जाते हैं ये देखना होगा, लेकिन यहाँ पर लोग यही ये भी कह रहे हैं कि ठीक है, हम जब जॉब करेंगे वो समय 10 से 4, 10 से 6 तो ठीक है, हम सेफ जोन में रहेंगे, लेकिन उसके बाद क्या, जब हमें बाहर मार्केट में जाना है, अपने घर का सामान खरीदना है या बाहर पब्लिक में कोई चीज़ लेने के लिए जाना है, अगर हम बाहर ही नहीं जा सकते, हमने रहना ही घर के अंदर है, तो हम क्या वहाँ पर कोई सज़ा भुगत रहे हैं। ये भी उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि हम जब तक जॉब कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि राहुल भट्ट जो अपने ऑफिस में थे, उन्हें उन्हें ऑफिस में जाकर जो है आतंकवादियों ने गोली का निशाना बनाया था। जो तहसील ऑफिस में काम कर रहे थे, आप समझ सकते हैं कि तहसील ऑफिस में कितनी ज़्यादा सिक्योरिटी होती है, उसके बावजूद बावजूद भी गेट के अंदर आतंकवादी गए, उनके ऑफिस तक गए, उनके जहां उनका ऑफिस का रूम है वहां गए और वहां जाकर उनका नाम भी पूछा गया और उन्हें गोली का निशाना बनाया। इसी तरीके से टीचर रजनी बाला जो है उन्हें भी गोली का निशाना बनाया। इसी को देखते उनका डर बना हुआ है। हालांकि अभी तबादले की बात सिर्फ वहीं पर है, जम्मू में नहीं भेजा जा रहा, लेकिन कश्मीरी पंडित हो या यहाँ से जो डोगरे वहाँ पर जॉब करने के लिए गए, उनका यही कहना है कि हमें जम्मू ही तबादले के रूप में चाहिए, हम जम्मू ही आना चाहते हैं। फिलहाल दीजिए इजाज़त, दीपक भंडारी के साथ राहुल सिंह, the state sentinel के लिए नमस्कार।